हेलो दोस्तों, नमस्कार। Pariksha Plus चैनल पर आपके स्वागत है। मैं हूं रमन मिश्रा। आपकी बहुप्रतीक्षित सीरीज 800 प्रश्नों की जो आपकी एक श्रृंखला है UPSSSC JR ASSITANT 24 दिसंबर के लिए, उसका पार्ट फोर लेकर मैं फिर से एक बार आपके सामने हाजिर हूं। तो जल्दी जल्दी सारे लोग तैयार हो जाएं, पूरे दिमाग को अपने कंसंट्रेट कर लें और 800 प्रश्नों के आज जो पार्ट फोर है, आज भाग चार है, इनके 100 प्रश्नों पर मैं चर्चा आपसे करने जा रहा हूं। तो चलिए एक बार सभी का मैं स्वागत करता हूं रमन मिश्रा अपने चैनल इस Pariksha Plus पर। देर ना करते हुए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपसे मैं डिस्कस करते हुए आगे बढ़ना चाह रहा हूं। सबसे पहले जो लोग नए हैं इस चैनल पर और जो पुराने हैं वो तो हमें जानते ही हैं, जो लोग नए हैं उनका एक बार फिर से इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत है। कुछ ज़रूरी सूचना इनके लिए, फेसबुक का हमारा ग्रुप Pariksha Plus है, आप ग्रुप्स में जाकर सर्च कर सकते हैं या इसी चैनल में नीचे डिस्क्रिप्टिव लिंक लगी है उसमें जाकर के आप हमारे चैनल से फेसबुक ग्रुप से ज़रूर ज्वाइन हो। दूसरी चीज़, जितने भी PDF हैं यहाँ इस यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे इस वीडियो के साथ ही साथ ये टेलीग्राम चैनल पर भी हमारे डाले जाते हैं, वहाँ अन्य परीक्षा से संबंधित मटेरियल भी आपके उपलब्ध होते हैं। तीसरी बात दोस्तों, यूट्यूब का ये जो हमारा चैनल है लाइव सेशन आज से ही मैं प्रयास करूंगा आपको मिलने लगे, तो लाइव सेशन के लिए उसमें UPSSSC 24 दिसंबर को लेकर के मैंने खासकर कुछ फोकस किया है विशेष तरीके के, यानी चाहे साहित्य का पोर्शन हो, साहित्य के पोर्शन से, या आप यूपी का आपका जीके हो, यूपी जीके से लेकर के 50 क्वेश्चंस की एक सीरीज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं, तो वो सीरीज को मैं लेकर लाइव मिलूंगा। और हिंदी के बाकी जो आपके अगले सेशन बच रहे हैं उनके लिए भी मैं कोशिश करूंगा कि आपसे लाइव रहूं, ताकि डिस्कशन हमारा और आपका जो इंटरफेस हो सीधा सीधा हो, ताकि आपके अन्य सवालों के भी मैं जवाब देता चलूं। इसलिए यूट्यूब चैनल को जरूर subscribe करना है, साथ ही साथ जो बेल आइकॉन आपको दिखती है वो जरूर पुश कर दे, ताकि जब मैं लाइव आऊं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगली चीज दोस्तों, Pariksha Plus की हमारी ये वेबसाइट है Pariksha Plus dot O R G. इस वेबसाइट पर एग्जाम ओरिएंटेड बहुत सारे मटेरियल, उनसे संबंधित जानकारियां और अन्य चीजें वहां पर विश्लेषण करके डाली जाती हैं। एग्जाम से संबंधित न्यूज, ये सब कुछ उस पर रहती है। नई जॉब हुई तो उन सब के बारे में भी डिटेल यहाँ होती है। आप वेबसाइट पर भी डेली विजिट करके तमाम वो जानकारियां पा सकते हैं। अगली चीज, कोई समस्या है टेस्ट सीरीज से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पर nine four five triple zero six double zero seven या 7398676291 पर या eight double one double five eight seven nine double five पर पूछ सकते हैं। कॉल करके, whatsapp करके कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप यहां से हमसे डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। ये हम लोगों के नंबर हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले चीजें देर ना करते हुए कुछ खास information junior assistant test series जो Pariksha Plus टीम लेकर उतरी है। इससे पहले हम लोअर की आपकी टेस्ट सीरीज लेकर उतरे थे, प्रीलिम्स को लेकर पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज उस समय निःशुल्क की गई थी और तमाम उससे पढ़ाई से रिलेटेड हम लोगों ने आपको मटेरियल और वीडियो लेक्चर सब कुछ उपलब्ध कराया था।
उसी के बेस पर हम लोग 10 टेस्ट सीरीज लेकर लॉन्च किए हैं जूनियर असिस्टेंट की। जो 10 टेस्ट सीरीज है ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हो रही है और बाद में इसका PDF फुल सोल्यूशन आपको ऑफलाइन के तौर पर दे दिया जाएगा। इस टेस्ट सीरीज में खास क्या है, वीडियो सोल्यूशन है, PDF सोल्यूशन मिल ही नहीं आ, मिल ही तो रहे। और दूसरी बात, इसमें साथ ही साथ हम आपको कुछ नोट्स भी प्रोवाइड कराएंगे जो एग्जाम के ओरिएंटेड आपके बहुत ज़रूरी होते हैं। आपको टेस्ट सीरीज से रिलेटेड कोई भी समस्या है, कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी है, इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। अगली थोड़ी सी इंफॉर्मेशन, जो जूनियर आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट का आरओ की जो एक तरीके से एग्जाम होना है, ठीक है, 12 जनवरी अभी प्रेडिक्शन है, 12 जनवरी को ये पेपर होगा, तो उसको लेकर हम छः टेस्ट आपके लॉन्च किए हैं। एक डेमो टेस्ट है, आप ऑनलाइन पैनल पर जा कर के उस डेमो टेस्ट को दे सकते हैं और हमारी गुणवत्ता को आप देख सकते हैं कि हमारी टीम की गुणवत्ता क्या है। साथ ही साथ ये टेस्ट सीरीज, इसमें PDF पूरा सोल्यूशन आपको मिलेगा ही मिलेगा, ऑनलाइन जब आप दे लेंगे। उसके बाद कुछ हम एग्जाम ओरिएंटेड जैसे कंप्यूटर, इंग्लिश, इन तमाम चीज़ों के मटेरियल आपको उपलब्ध करा रहे हैं, ठीक है। तो इस टेस्ट सीरीज में बहुत कुछ आपको मिलने जा रहा है, वो भी मात्र 99 रुपीज़ में। आप ये टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन करके हमसे बहुत सारा फायदा उठा सकते हैं, अपना एग्जाम जो है अच्छे से दे सकते हैं। बाकी कोई भी समस्या हो रही है तो nine four five triple zero six double zero seven Pariksha plus पर जरूर आप कॉल करके पूछ सकते हैं। चलिए देर ना करते हुए मैं शुरुआत करता हूं 800 प्रश्नों की आपकी सीरीज की, और पूरी तरीके से आप फुल कंसंट्रेशन के साथ मेरे साथ जाएं। और मैं शुरुआत कर रहा हूं। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। पहला प्रश्न आपसे बोल रहा है, बहुत अच्छे आज मैंने प्रश्न आपके लिए रखे हैं। अभी तक कुछ लोअर प्रश्न होते थे, लेकिन अब अच्छी क्वालिटी के प्रश्न आपको दर्शाने मतलब दिख रहे होंगे। पहला प्रश्न पूछ रहा है, पदों की प्रधानता के आधार पर समास के प्रकार बताइए। विकल्प इस प्रकार हैं, पहला है सात, दूसरा है छह, तीसरा है पांच, चौथा है आपका चार। इन चारों में से चलिए फटाफट जवाब comment करिए। आप जहां बैठे हैं वहां हां नहीं बोलते रहें, ज्यादातर कोशिश करें कि आप comment के माध्यम से हमें जरूर बताएं। लास्ट में जो क्वेश्चन सही हो रहे हैं जितने सौ में से, उसकी डिटेल आपको जरूर एक बार जो है वहां पर डालना है कि हाँ मेरे 90 से सही हो रहे हैं, मेरे 70 सही हो रहे हैं, 60 सही हो रहे हैं, जो कुछ है। और दोस्तों एक चीज आप गारंटी मान लो मेरी, ठीक है, कि आप यहां जितना करोगे उससे बेहतर वहां एग्जाम में परफॉर्मेंस करोगे, क्योंकि ये पेपर मैंने जितने क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं ये सब के सब UPSSSC के लेटेस्ट बेस पर हैं, ठीक है। इसलिए थोड़ा सा अच्छा पेपर ये है, बाकी आपको कहीं कंसंट्रेट नहीं होना है। 800 प्रश्नों की सीरीज है, ये चौथी श्रृंखला है। इससे पहले तीन इसी जो है आप उसमें जाएंगे तो वहां पर जो है चैनल पर पड़े हुए हैं वीडियोज में जाकर के उन तीनों को देख लीजिए। अगर आप नए हैं और उन तीनों को नहीं देखा है तो देख लीजिए, प्रश्न बहुत अच्छे अच्छे हैं। तो पहले का जवाब कुछ लोग comment भी कर चुके हैं और कुछ लोग जो है सोच रहे हैं। तो चलिए मैं बता दूं, पदों की प्रधानता के आधार पर समास होते हैं चार, जिन्होंने विकल्प डी चुना वो एकदम सही है। अच्छा, चार होते हैं तो चार के बारे में देख लो। पहला जो बनेगा, पहले में ये बनेगा कि सबसे पहले क्या होगा कि पूर्व पद उसका प्रधान हो, यानी पहला वाला अगर पद प्रधान है तो इसमें कौन सा समास आता है, इसमें केवल आता है आपका अव्ययी भाव, ठीक है। पूर्व पद समास जिसमें प्रधान होगा तो केवल एक समास बनता है अव्ययी भाव। दूसरा बनता है जिसका उत्तर पद यानी दूसरा वाला पद प्रधान हो, मुख्य हो, तो उत्तर पद अगर प्रधान हुआ, ठीक है, मुख्य हुआ, तो इसमें समास एक तो बनता है आपका तत्पुरुष का ये गुण है, दूसरा इसमें बनता है आपका, अगर मैं बात करूं तो कर्मधारय समास में भी यही कंडीशन आती है, और तीसरा समास इस प्रकार से बन जाता है आपका, वो बनता है द्विगु, ठीक है, जो एक तरीके से संख्यावाचक समास होता है। तो तीन समास बनते हैं उत्तर पद प्रधान के आधार पर। तीसरी कंडीशन क्या है, तीसरा प्रकार क्या है, जब दोनों पद प्रधान हो जाए, ठीक है, पहला भी यानी पूर्व पद भी और दूसरा पद भी प्रधान हो जाए, तो इस कंडीशन में आपका समास कौन सा बनेगा, इसमें बनता है आपका द्वंद्व, ठीक है, द्वंद्व समास यानी जहां विपरीतार्थक शब्द आपको मिलने मिलने लगे, विलोम मिलने लगे, वो होता है। और दोनों पद अप्रधान हो यानी दोनों में से किसी की वैल्यू ना हो और अर्थ कोई तीसरा चला जाए, तो उस प्रधान की, उस समास की क्राइटेरिया में एक आता है आपका बहुव्रीहि, ठीक है, बहुव्रीहि समास। तो पदों की प्रधानता के आधार पर चार प्रकार के बनते हैं। इसमें थोड़ा सा अगर आप अपना टेक्निकल दिमाग यूज करेंगे, ठीक है, रीजनिंग वाला यूज करेंगे, तो आप इसको कर ले जाएंगे बहुत आसानी से। तो बढ़िया प्रश्न रहा। दूसरा प्रश्न स्क्रीन के सामने है, तिरस्कार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? ए विकल्प तिरस धनकार, बी विकल्प तिराह धनकार, सी विकल्प ती धनकार, डी विकल्प तिर धनकार। चारों में से जवाब फटाफट comment करो, लिख रहे हो तो लिखते रहो, लेकिन comment जरूर करना है, ठीक है। टेस्ट सीरीज, ये पूरी सीरीज 800 प्रश्न कैसी लग रही है, तो थोड़ा सा टीम का हौसला बढ़ाओ यार, मेरा बढ़ाओ, तो comment करते रहो, अच्छे अच्छे comment देते रहो, ठीक है। बाकी तो हम बहुत कुछ लेकर आ रहे हैं, अभी लोअर के मेंस को लेकर बहुत कुछ आ रहे हैं, ठीक है, अन्य एग्जाम जो बीच में आएंगे उनको लेकर बहुत कुछ आ रहे हैं, तो comment करके हौसला बढ़ाते रहो। तिराधनकार बहुत लोगों के जवाब आ चुके हैं और जिन लोगों ने जवाब चुना है बी, ठीक है, क्योंकि तिराधनकार विसर्ग संधि का उदाहरण है, ठीक है। विसर्ग संधि में जब ये तिरा का विसर्ग हटेगा तो इसकी जगह पर आपका शाह हो जाता है और यहां पर आपका साधारण सा होगा, ठीक है, तो विकल्प इस विसर्ग की जगह पर आपका सा आ जाएगा, इसलिए तिराधनकार तिरस्कार बन जाता है। अगला प्रश्न, ठीक है, मैं डिटेल में चर्चा कर रहा हूं ताकि एग्जाम में आपके ये फोकस रहे, आपको कुछ ना कुछ इसकी जो है आपको एक तरीके से वहां पर कोई ना कोई सहयोग मिले। अनुसार के स्थान पर रा किसमें लिखा जा सकता है? चार शब्द मैंने आपके लिए चुने हैं, पंक्ति, पंजा, पंद्रह, पंडित। आसान सा प्रश्न है, लेकिन अगर आप जल्दबाजी दिखाओगे तो वहां गलत करोगे, ठीक है। एग्जाम से आउट नहीं होना है तो उन प्रश्नों को जरूर सही करना है जो एक नॉर्मल लेवल का स्टूडेंट सही कर रहा है। जूनियर असिस्टेंट फाइट अच्छी है, इसलिए आठ मेरे साथ लगातार आप लगातार आपको बना रहना है। इनमें से जवाब डी चुना वो लोग बिल्कुल सही है, क्योंकि पंडित को हम लिख सकते हैं ऐसे भी, पंडित को लिखा जा सकता है इस रूप में भी, ये रूप भी पंडित का सही है और पंडित का एक रूप ये भी सही है, तो दोनों चीजें इसमें सही हैं। तो यहाँ जो ये अनुस्वार की बिंदी आ रही है उसकी जगह पर ड़ा लिखा जा सकता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत आराम से करना, नहीं तो गलत करोगे। एक अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है, दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था क्या कहलाती है? विकल्प इस प्रकार भंडारा, दातव्य, सदाव्रत, धर्मार्थ। इन चारों में से जवाब बताओ। मैं आपको टाइम दे रहा हूं दस सेकंड का, दस सेकंड के अंदर क्लिक करो। चलो फटाफट जवाब बताओ, comment जरूर करना है, लिखना नहीं है। यूट्यूब पर comment करो, इस वीडियो के नीचे comment करते रहो। लाइव अभी मिलने वाला हूं तो लाइव में तो आपको comment करना ही करना है, यहां बताओ comment करके। चलिए चौथा बताइए, जिन लोगों ने comment चुन लिया भंडारा, ठीक है, पहला विकल्प ये हो गए गलत, दूसरा तो गलत है ही। सी वाला अगर देखें इसमें, ठीक है, विकल्प सी जो दिया है सदावर्त, यही विकल्प सही है, क्योंकि दीन दुखियों के लिए अगर भोजन देने की व्यवस्था करेंगे तो वो सदावर्त कहलाता है। ठीक है, भंडारा वो कहलाता है जब आप एक साथ बहुत लोगों को भोजन करा दो, ठीक है, तो भंडारा है। और अगला इसमें दातव्य, ये तो देने वाला एक तरीके से हो गया। धर्मार्थ क्या होता है? जब धर्म के लिए कोई कार्य कराओ तो उसको कहते हैं धर्मार्थ। समझ गए ना? तीनों का मतलब कि भंडारा क्या है, सदाव्रत, सदावर्त क्या है, धर्मार्थ क्या है, तो तीनों दिमाग में रखना। औंधी खोपड़ी का मुहावरे का अर्थ क्या? अगली ऊपर वाली अनेक शब्दों के लिए एक शब्द थी, ये मुहावरा मैंने डाला है। विकल्प इस प्रकार है, मूर्ख होना, कुछ निर्णय न कर पाना, किंग कर्तव्य विमूढ़ होना, चौथा बोल रहा है झगड़ालू होना। इसमें शब्द बड़े अच्छे अच्छे हैं, आप थोड़ा सा भी सोचेंगे तो गलत करेंगे हंड्रेड परसेंट। चलो इसका जवाब बताओ, जिन्होंने विकल्प चुना होते हैं वो सही, मिलते हैं उनको दो अंक। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है सेवा भाव शब्द में कारक बताओ। ठीक है, सेवा भाव शब्द में कारक पहचानना है, व्याकरणिक कोटि से संबंधित ये प्रश्न है। व्याकरणिक कोटि आज आपके UPSSSC के 2019 के पेपर में बहुत अहम रोल रख रहा है। तो पहला विकल्प करण कारक, बी विकल्प संबोधन कारक, सी विकल्प संबंध कारक, डी विकल्प कर्म कारक। चारों में से जवाब आपको चुनना है, जवाब comment करना है, बोलते रहना है अपनी जगह पर कौन सा विकल्प इसमें से सही है। विकल्प सी जिन्होंने चुन लिया वो होते हैं सही। क्यों? क्योंकि सेवा भाव का अर्थ होता है सेवा का भाव। ठीक है, यहां पर का शब्द मिल गया, संबंध दर्शा दिया, इसलिए यह विकल्प सही होता है सी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सातवां प्रश्न कह रहा है कृत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़े होते हैं। विकल्प कह रहा है क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण। चारों में से आपको जवाब देना है और जल्दी जल्दी comment करते रहो, जवाब जल्दी जल्दी बोलते रहो, comment जरूर करना है। ये सीरीज कैसी चल रही है इसके बारे में बताओ, ठीक है, मेरा भी हौसला बढ़े, टीम का भी हौसला बढ़े। तो जिन्होंने इसमें से चुना सत्रह जो है सातवें नंबर का जवाब, और सातवें नंबर का जवाब जिन लोग जिन्होंने चुन लिया ए क्रिया, क्योंकि कृत प्रत्यय हमेशा क्रिया के साथ लगते हैं, तो जवाब आपका सही होगा ए। ठीक है, दो नंबर मिल गए जिन्होंने सही किया। प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आठ नंबर आपकी स्क्रीन के सामने है, कंदर्प शब्द का पर्यायवाची।
कंदर्प शर जो है शब्द है, इसका पर्यायवाची क्या है? मदन, माधव, हेरंब, सुरपति, चारों में से बताओ, फटाफट comment करो, जवाब आपके आने चाहिए। मैं बहुत प्रतीक्षा करता हूं आप ले, आप लोगों के comment की, ठीक है। तो चलो आठवें नंबर प्रश्न का जवाब बताओ। कंदर्प का जवाब जिन्होंने दिया मदन, एकदम होते हैं सही। माधव कृष्ण को बोलते हैं, ठीक है, माधव बोलते हैं कृष्ण को। तो कंदर्प का विकल्प ए जिन्होंने चुना वो होते हैं सही, ठीक है। क्यों? क्योंकि आठ नंबर जो आपका प्रश्न है जिसमें कंदर्प पर्यायवाची आया है, ये पर्यायवाची है किसका? कामदेव शब्द का, ठीक है। कामदेव के अन्य पर्यायवाची के बारे में अगर मैं डिस्कस करूं आपसे तो कामदेव को क्या बोलते हैं? कामदेव का शब्द एक नाम है मनोज, दूसरा नाम है रतिपति, ठीक है, रतिपति, क्योंकि रति इनकी पत्नी का नाम है और उनके पति तो इनका नाम हो गया रतिपति, ठीक है। अगली अगर मैं देखूं तो ये कामदेव को बोला जाता है मन्मथ, ठीक है, ये भी कामदेव का नाम है। एक इनका नाम जो है रतिनाथ, रति पति हैं तो उन पति को नाथ भी बोलते हैं, रतिनाथ भी हो गया, ठीक है। एक इसका है मनसिज, ये पूछा भी गया है UPSSSC में, तो मनसिज पर्यायवाची ये भी कामदेव की है, ठीक है। तो एक प्रश्न के साथ बहुत प्रश्नों के जवाब आपको मिल रहे हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर, हिंदी भाषा का प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ कौन सा है? सतसई, रामलला नहछू, पृथ्वी राजरासो, आल्हा उदल। चारों में से जवाब आपके आने चाहिए। साहित्य से संबंधित प्रश्न मैंने अच्छा ढूंढ के डाला है आपके लिए। जवाब बताइए, जवाब बताइए। नौ नंबर प्रश्न, जवाब चुना जिन्होंने सी, विकल्प होते हैं उनके सही, मिलते हैं उनको दो अंक। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, क्योंकि ये जो प्रथम प्रमाणिक ग्रंथ है थोड़ी डिटेल और। पृथ्वीराज रासो किसने लिखी? चंदबरदाई ने लिखी। पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई जो ये कवि हैं, ठीक है, चंदबरदाई के बारे में ऐसा भी कहा जाता है कि पृथ्वीराज और इनका जन्म एक ही दिन हुआ, पूरे जीवन ये साथ रहे, अंतिम युद्ध में साथ भी मरे, ठीक है, इनकी मृत्यु भी साथ हुई और इसीलिए इन्होंने पृथ्वीराज रासो की रचना भी की थी। अगला बढ़ते हैं दस नंबर प्रश्न, साहित्य जगत से फिर से आपके सामने, हिंदी नवजागरण के अग्रदूत कौन कहे जाते हैं? इंपॉर्टेंट डाल लो, ठीक है। हिंदी नवजागरण के अग्रदूत कौन कहे जाते हैं? राजा राम मोहन राय, भारतेंदु हरिश्चंद्र, रामचंद्र शुक्ल, संपूर्णानंद। जवाब comment के माध्यम से आना चाहिए। दस नंबर प्रश्न, जवाब चुना जी इन्होंने बी होते हैं वो एकदम सही, क्योंकि हिंदी नवजागरण अग्रदूत के जो आ, हिंदी नवजागरण के अग्रदूत कहे जाते हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र, क्योंकि हरिश्चंद्र जी के आने के बाद साहित्य की शैली में बहुत बड़ा बदलाव दिखा है, चाहे वो गद्य की शैली हो, गद्य की शैली में खासकर इसमें बहुत बड़ा फर्क यहाँ से आना दिखना शुरू हुआ है भारतेंदु युग के बाद। इसलिए इनकी जब तक कि वो रहा, मतलब इनका एक तरीके से इसमें साहित्य में जब तक इनका पदार्पण रहा, इनका जीवन रहा, उस युग को ही भारतेंदु युग की तुलना दी गई है। तो आप समझ सकते हैं इनका योगदान कितना बड़ा साहित्य के लिए रहा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। बहुत अच्छा प्रश्न आपके सामने एक बार फिर से है। उत्सर्ग एक कुशाग्र विद्यार्थी है। यहां पर कुशाग्र कौन सा विशेषण है? विकल्प इस प्रकार परिणाम बोधक, सार्वनामिक, संख्यावाचक, गुणवाचक, इन चारों में से आपको जवाब देना है। फटाफट comment करना है, ठीक है, एकदम पूरी तरीके से अच्छे से comment करना है, सोचकर comment करना है। ग्यारह नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया है विकल्प डी होते हैं वो सही, दो अंक उनके प्लस की ओर बढ़ते हुए, ठीक है। जिन्होंने गलत comment किया ध्यान रखो भैया ये सब, ठीक है, मैं तो बता ही रहा हूं, कुशाग्र जो है ये गुणवाचक विशेषण है, समझ गए। प्रश्न संख्या बारह आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग शब्द नहीं है? बताओ, पुल्लिंग नहीं यानी स्त्रीलिंग है। अब ये तेजी वहां एग्जाम में मत दिखाना कि इतना पढ़ लो, निम्नलिखित में से कौन सा पुल्लिंग नहीं और है, ये सब जो है इतना तेज हो जाओ आप कि वहां पढ़ो ही ना। गलतियां होती है भाई, कॉमन सी ये गलती है। चलो बताओ, महीनों के नाम सेलेक्ट किया मैंने, दिसंबर, फरवरी, जनवरी, मार्च, महीनों के नाम तो पुल्लिंग होते ही है। अब बताओ, दिमाग लड़ाओ इसमें, बारह नंबर का जवाब दो, बारह नंबर का जवाब दो फटाफट, फटाफट जवाब आने चाहिए, comment आने चाहिए। क्वेश्चन इतने अच्छे हैं, मैं मेहनत कर रहा हूं तो भाई आप भी मेहनत करो, जाहिर सी बात है। बारह नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया है सी, वो होते हैं एकदम सही। चलिए दोस्तों, तो इस के बारे में बात करते हैं। बारह नंबर का जो जवाब है जिन्होंने चुन लिया है जनवरी मंथ, ये एकदम सही है, क्योंकि जनवरी मंथ आपका एक ऐसा मंथ है जो पुल्लिंग नहीं है। जनवरी मंथ आपका पुल्लिंग नहीं है, तो इसका जवाब जिन्होंने सी दिया है वो एकदम सही है। कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मेरी तरफ से आप जान लो, ठीक है, महीनों के नाम लेकर जैसे हम लोग जानते हैं ना कि ये पुल्लिंग है, किताबों में लिखा है, सब सब पढ़ लिया, ठीक है। गलतियां कहाँ करते हैं उनको मैं बता दे रहा हूं। देखो, जनवरी के अलावा जो है कौन से ऐसे मंथ हैं जो इसमें पुल्लिंग में नहीं आते हैं, तो देखो एक तो जनवरी हो ही गया, ठीक है, जनवरी, और दूसरा इसका एक मंथ आता है आपका जनवरी के अलावा जुलाई, ठीक है, और एक महीना होता है मई। ये तीनों के तीनों अपवाद की श्रेणी में है, ये तीनों आपके पुल्लिंग में नहीं आते हैं, इन तीनों को दिमाग बना लो, ठीक है। जुलाई, जनवरी, मई, ये तीनों महीने आपके पुल्लिंग में नहीं आते हैं, ये स्त्रीलिंग होते हैं, इसलिए इसको दिमाग में रख लेना है। बाकी बचे महीने किसमें हैं, पुल्लिंग में हैं, वहां कोई दिक्कत नहीं है। चलो अगले प्रश्न तेरह नंबर पर बढ़ते हैं। तेरह नंबर कह रहा है कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है, ठीक है, संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बतलाए वो विशेषण। अब संज्ञा से बना विशेषण नहीं, यानी विशेषण बहुत प्रकार से बनते हैं। विकल्प दिया सुखी, प्रसन्न, कटु, सुंदर, चारों में से जवाब फटाफट comment करिए।
चलिए दोस्तों आगे शुरू करते हैं तेरह नंबर के प्रश्न की जवाब की ओर। तो तेरह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, जो संज्ञा से बना हुआ विशेषण है आपका शब्द, अगर मैं इसकी बात करूं तो केवल आपको एक पहला वाला विकल्प जिन्होंने चुन लिया है वो एकदम सही है, ठीक है। संज्ञा से बना हुआ विशेषण अगर मैं बात करूं तो सुख से सुखी बना हुआ है, ठीक है। अन्य आपको जितने शब्द लिखे हैं उनमें ऐसा कुछ नहीं मिलेगा जो पहले संज्ञा है फिर बाद में जो है विशेषण बन जाए। चौदह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, ठीक है। पुल्लिंग आपको चुनना है, आय, व्यय, नहर, लहर, इन चारों में से बताओ कि पुल्लिंग कौन सा है। comment करो, जवाब फटाफट आने चाहिए जवाब भाई, लेट नहीं होना चाहिए। चौदह नंबर का जवाब जिन्होंने विकल्प चुना व्यय, ठीक है, वो शब्द आपका क्या हो जाएगा, पुल्लिंग। बाकी आप प्रयोग करके देख सकते हैं, अन्य शब्द आपके स्त्रीलिंग हैं तो व्यय शब्द क्या होगा, पुल्लिंग होगा। आगे बढ़ते हैं, पंद्रह नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है। सर्वनाम का मैंने प्रकार पूछा, विकल्प इस प्रकार दिया है, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. चलो जवाब बताओ, पंद्रह नंबर का जवाब फटाफट। मुझे आप ये जान गए होंगे पुरुषवाचक सर्वनाम का भेद है, पुरुषवाचक सर्वनाम के तीनों भेदों को मैंने लिख रखा है और इनका जवाब जिन्होंने चुना है विकल्प ए वो होते हैं एकदम सही, अर्जित कर लिया है उन्होंने कितने अंक, दो अंक। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, दो अंक, सॉरी क्योंकि पॉइंट फाइव का है, ठीक है, पॉइंट पाँच नंबर है तो पॉइंट पाँच नंबर बढ़ेंगे, दो नंबर नहीं। यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षा है, खासकर आपका ये जूनियर असिस्टेंट, तो इसमें एक सौ साठ आपका एक सौ तीस प्रश्न है और एक सौ तीस प्रश्नों में कुल कितने हैं, पैंसठ अंक हैं, ठीक है। बाकी पैंतीस नंबर मैंने बताया है उस वीडियो में कि पैंतीस नंबर आपकी शैक्षिक अर्हता पर है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने सोलह नंबर, निर्विवाद में कौन सा समास है, ठीक है। निर्विवाद में समास बताओ, कर्मधारय, अव्ययी भाव, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, चारों में से जवाब comment करो फटाफट। निर्विवाद कौन सा समास, कौन सा, बोलिए बोलिए फटाफट बोलिए, एकदम बोलते रहो, मतलब शांत नहीं बैठना है ना, मैं शांत हूं ना आप हो जाओ। तो जिन्होंने विकल्प चुना बी वो होते हैं एकदम सही, पॉइंट फाइव मार्क्स उनके पॉजिटिव अंकों की ओर बढ़ते हुए। अगला प्रश्न अगर इसमें देखें हम, अच्छा निर्विवाद में समास अव्ययी भाव क्यों है, क्योंकि जानते हो निर क्या है, एक अव्यय है, ठीक है, निरअव्यय है, और ये जब विवाद में जुड़ गया तो पूरा का पूरा पद एक क्या बन जाता है, समस्त पद यहाँ अव्यय बन जाता है, इसलिए ये अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। अगले प्रश्न की ओर सत्रह नंबर बढ़ते हैं, हथियाना में कौन सी क्रिया है, प्रश्न यूपी ट्रिपल एस सी में आ चुका है, इस क्रिया के बारे में आपको जरूर ध्यान रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट डाल लो अपनी तरफ से। प्रेरणार्थक, संयुक्त, अनुकरणात्मक, नाम धातु, इन चारों में से बताओ, जवाब दो फटाफट, comment करो। सत्रह नंबर का जवाब जल्दी comment करिए। और जिन्होंने विकल्प चुना है डी, जवाब होते हैं उनके सही, पॉइंट फाइव प्लस उनके अकाउंट में फिर से जुड़ चुका है। तो हथियाना में नाम धातु क्रिया है। अब नाम धातु भैया होती क्या है ये भी जान लो, ठीक है। जैसे आप, मैं बता दूं थोड़ी सी इंफॉर्मेशन, आपकी संज्ञा हुई, ठीक है, संज्ञा शब्द है, ठीक है, या संज्ञा के अलावा मान लो सर्वनाम है और विशेषण है, ठीक है, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण, ये तीन शब्द जहां मिले, ठीक है, और इनसे कोई क्रिया अगर बनाई गई तो वो क्रिया किससे क्या कहलाएगी, वो नाम धातु कहलाएगी। क्योंकि भाई देखो संज्ञा क्या है, नाम है, ठीक है, और संज्ञा की जगह पर जो इस्तेमाल हुए सर्वनाम वो भी नाम हो गया, और इन दोनों की जो विशेषता बतलाए विशेषण, ठीक, तो इसलिए इसको नाम धातु, धातु तो मतलब क्रिया होती है, तो इसीलिए इसको नाम धातु नाम दिया गया है। यानी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से बनने वाली क्रियाएं नाम धातु क्रियाएं होती हैं। अब हाथ शब्द क्या है, हाथ आपकी हो गई संज्ञा एक तरीके से। अब हाथ से हथियाना, लात से लतियाना, बात से बतियाना, आगे आप समझदार हैं, ठीक है, ये सब क्या है, नाम धातु क्रियाएं हैं। 18 नंबर प्रश्न स्क्रीन पर आपके सामने, मीरा जोर से हंसी, वाक्य में क्रिया बताओ। क्रिया का भेद अच्छा इस बार मैंने फिर से दोबारा चेंज करके डाला। अकर्मक, सकर्मक, द्विकर्मक, संयुक्त, चारों में से जवाब बताओ, फटाफट comment करो, आने चाहिए comment, क्योंकि भाई मेहनत तो करनी ही करनी है, क्योंकि जूनियर असिस्टेंट अगर लेना है, ठीक है, आपको लगातार इस चैनल पर हमारे बना बने रहना है। जूनियर असिस्टेंट 24 दिसंबर तक कुछ ना कुछ तो अच्छा मैं दूंगा हर दिन, ठीक है। 18 नंबर का जवाब जिन्होंने विकल्प चुना ए, ठीक है, वो होते हैं सही। जोर से हंसी, ठीक है, ऐसा कुछ इसमें नहीं मिल रहा है जो है जिसका संयुक्त रूप से प्रभाव कहीं ना कहीं आपके कर्म पर पड़े, ठीक है, क्रिया का कोई प्रभाव कर्म पर पड़ता नहीं दिखा है, इसलिए यह है अकर्मक क्रिया का उदाहरण है। प्रश्न नंबर 19 स्क्रीन पर, गयंद का अर्थ क्या है? बड़ा हाथी, बड़ा घोड़ा, जंगली भैंसा, गैंडा। जैसे बड़ा हाथी तो बड़ा ही होता है। चारों में से बताओ, जवाब बताओ, गयंद का अर्थ क्या होता है? ठीक है, गयंद का अर्थ होता है बड़ा जानवर, अब उसको हाथी बोलेंगे तो ये जवाब सही हो जाएगा, ठीक है। 20 नंबर सामने, दैवज्ञ का अर्थ क्या है? दैवज्ञ, देवता, ज्योतिषी, किन्नर, गंधर्व। चारों में से आपको जवाब जरूर क्लिक जो है comment करना है। तो दैवज्ञ का अर्थ बताओ भैया, फटाफट जवाब दो, फटाफट जवाब दो। दैवज्ञ का अर्थ होता है, देखो दैवज्ञ का मतलब क्या होता है कि जो ईश्वर को जानता हो, ईश्वर को जानने वाला, ईश्वर के काम को जानने वाला दैवज्ञ होता है। और ये कौन बताता है? ज्योतिषी। पहुंच जाओ तो बता देते हैं कि हाँ भैया शादी ब्याह कब होनी, सरकारी नौकरी कब मिलनी, ठीक, तो इन सब में जानते ही हो। सदैव का विलोम को क्या है? विरद, विरज, विरल, विरत, इन चारों में से चुनो। अगर थोड़ा सा भी तेजी दिखाए तो गलत भी कर सकते हो। विरद, विरज, विरल, विरत, देखो इसका जवाब जिन्होंने चुना सी वो होते हैं सही।
अगर कभी कभी शब्द लिखा मिल जाए तो वो भी एकदम फट से जो है क्लिक करना चाहिए आपको कि ये भी जवाब इसका सही आंसर होगा। तो सदैव का मतलब होता है हमेशा और विरल का मतलब होता है कभी कभी। अगला प्रश्न 22 नंबर आपके सामने, लोभी किस विधि से निर्मित विशेषण है? थोड़ा सा मैंने बदलाव किया इस प्रश्न में। संज्ञा विधि, सर्वनाम विधि, क्रिया विधि, प्रत्यय विधि, चारों में से बताओ, जवाब comment करो, प्लस पांच अंक फिर से अर्जित करना है आपको। 22 नंबर, 22 नंबर का जवाब जिन्होंने चुना है ए, ठीक है, वो होते हैं सही, क्योंकि लोभ शब्द आपकी संज्ञा है और लोभी उससे बना विशेषण है, ठीक है। ई जब बड़ी प्रत्यय इसमें जोड़ के कुछ विशेषण संज्ञा से विशेषण बनाए जाते हैं तो उसी विधि का निर्माण हुआ है। तेईस नंबर शब्द एक प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, बहुत अच्छा प्रश्न है। पुस्तकें धड़ाधड़ बिक रही थी, मैं धड़ाधड़ शब्द कौन सा रूप है शब्द का? क्रिया विशेषण, विशेषण, क्रिया, प्रविशेषण, चारों में से जवाब फटाफट comment आने चाहिए। विकल्प चुना जिन्होंने ए होते हैं उनके सही पॉइंट फाइव अंक उनके अकाउंट में फिर से जुड़ गया, पॉजिटिव, ठीक है। अच्छे कर रहे हो अगर ये प्रश्नों के सही जवाब दे रहे हो तो आप समझ जाओ कि सिलेक्शन की ओर अच्छी ओर आप अग्रसर हो, ठीक है। अगर जवाब नहीं दे पा रहे हो ऐसे नॉर्मल क्वेश्चंस की तो आप समझ जाओ कि कहीं ना कहीं दिक्कत है, आप जो मटेरियल पढ़ रहे हैं उसमें दिक्कत है या जो अन्य मटेरियल पढ़ रहे हैं उन चीजों में कमी है, गाइडेंस में कमी है, ठीक है। तो इसमें तत्सम शब्दों की कौन सी जोड़ी सही नहीं? कर्म विद्या, दधिभात, मत्स्य मृग, ज्ञान क्षेत्र, इन चारों में से आपको comment करना है और comment के माध्यम से बताना है कि कौन सा इसमें प्रश्न सही है, विकल्प सही है। चलो, कर्म ये भी सही, विद्या ये भी सही, दधि भात, ठीक है, भात नहीं होगा, भात तद्भव हो गया, ठीक है, भात हो गया तद्भव, तो विकल्प बी जिन्होंने चुना वो सही हो गया। भात को बोलते हैं तत्सम में भक्त, ठीक है। 25 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, लुटेरा में प्रत्यय क्या है? लुटेरा शब्द में बड़ी प्रत्यय है, रा प्रत्यय, एरा प्रत्यय, लूट प्रत्यय। बताओ फटाफट जवाब दो। 25 नंबर का जवाब आपको सभी को देना है और 25 नंबर का विकल्प जिन्होंने चुना सी, जवाब होते हैं उनके सही। लुटेरा में एरा प्रत्यय है। 25 के बाद 26 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, चिल्लाहट में प्रत्यय क्या है? दो विकल्प नहीं दिख रहे, उनको भी देख लीजिए, ठीक है। चिल्लाहट में प्रत्यय क्या है? चलो चारों दिख गए ना, चलो अब बताओ, अब मैं बोल भी दे रहा हूं कौन कौन से हैं। विकल्प ए कह रहा है टा है, बी कह रहा है हट है, सी कह रहा है आहट है और चौथा कह रहा है तब भी है। बताओ इन चारों में से बताओ चिल्लाहट में कौन सा प्रत्यय है? फटाक से जवाब आना चाहिए, इतना देर नहीं लगना चाहिए। 26 नंबर विकल्प चुना बी, होते हैं जवाब उनके सही, ठीक है। चिल्लाहट में हट प्रत्यय है। अगला प्रश्न 27 नंबर आपकी स्क्रीन पर, थोड़ा सा इसको जूम कर रहा हूं ताकि प्रश्न अच्छे से दिखाए आपको।
ठीक है, संख्यावाचक विशेषण कितने प्रकार के? UPSSSC के लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है, मैं बार बार बोल रहा हूं, जैसा इस समय चल रहा है मैंने उसी हिसाब से क्वेश्चंस अरेंज किए हैं। तो संख्यावाचक विशेषण के प्रकार बताओ, चार, तीन, दो, पांच, इन चारों में से जवाब फटाक से चुनो। और 27 नंबर का जवाब इसमें जिन्होंने चुना सी होते हैं एकदम सही, क्योंकि संख्याएं दो ही प्रकार की होती हैं, एक तो या तो निश्चित संख्या होगी या अनिश्चित होगी, जिससे ना तो हमें पता चले, ठीक है। तो संख्यावाचक विशेषण इसीलिए दो प्रकार बनते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक विशेषण, दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। 28 नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य है? मैंने बताया वाक्यों से संबंधित प्रश्न UPSSSC 2019 के हर सिलेबस में मेंशन किया है, वीडियो के पेपर में आया था, जो कि सिलेबस आपका यही कमेंट है जो इस जूनियर असिस्टेंट में है, इसलिए इससे संबंधित प्रश्न होंगे। ए विकल्प बोल रहा वह कौन सा मनुष्य है जिसने महाप्रतापी राजा भोज का नाम नहीं सुना है? ठीक है, महाप्रतापी राजा भोज का नाम ना सुना हो। बी विकल्प कह रहा है कि सभी ने महाप्रतापी राजा भोज का नाम सुना है। सी बोल रहा है महाप्रतापी राजा भोज का नाम किसने नहीं सुना। डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। चलो भैया बताओ चारों में से। ठीक है, अट्ठाईस नंबर का जवाब विकल्प ए जिन्होंने चुना वो होते हैं सही। ठीक है, पॉइंट फाइव मार्क्स उन फिर प्लस हो गया उनके अकाउंट में। चलो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उनतीस नंबर, निषिद्ध शब्द का सही संधि विच्छेद है। निर्धन सिद्धि, निर्धन सिद्ध, निषधंधा और निधन सिद्ध, इन चारों में से आपको बताना है कौन सा सही है। उनतीस नंबर का प्रश्न, उनतीस नंबर का प्रश्न विकल्प चुना जिन्होंने बी होते हैं सही। इससे पहले वाले में मैंने बताया कि जहां विसर्ग संधि है और विसर्ग का मेल हुआ किसी से, ठीक है, और वहां पर यहां पर देखो विसर्ग के बाद छोटी ई आ रहा है, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में और विसर्ग के एक तो विसर्गों के मेल में होता है कि विसर्ग से पहले अगर कोई स्वर आ रहा हो, यहां पर विसर्ग से पहले ई आ रहा, फिर उसका मेल जो है स्वर से हो रहा है, तो यहां विसर्ग में बदलाव होगा और विसर्ग में बदलाव क्या होगा, सा में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तीस नंबर, कालीन किस भाषा का शब्द है? ठीक है, कालीन भैया याद आ गए, फारसी, तुर्की, अरबी, चीनी, इन चारों में से बताइए। तीस नंबर, तीस नंबर का जवाब आपको चुनना है। जिन्होंने विकल्प चुना है सी, वो एकदम सही है, अरबी भाषा का शब्द है। कालीन किसका शब्द है? अरबी भाषी, अरबी भाषा का शब्द है। इकतीस नंबर, निम्नलिखित में से देश शब्द चुनिए। करम, गड़बड़, परिवार, किसान, इन चारों में से आपको विकल्प बताना है। चारों में से कौन सा सही है? इकतीस नंबर, करम, गड़बड़, परिवार, किसान, इन चारों में से बताओ कि देश शब्द कौन सा है, देसी अपना। ठीक है, इकतीस नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया है बी, वो होते हैं एकदम सही। गड़बड़ शब्द आपका देशज शब्द है। ठीक है, गड़बड़ क्या है? देशज। कुछ और देशज शब्द जैसे जो आपके UPSSSC में पूछे गए हैं, एक तो जान लो लोटा, ठीक है, जानते हैं ना, जिसे पानी पिया जाता है गांव में अपने घरों में, ठीक है, ग्लास, लोटा, ठीक है, वहां बोलते क्या है गिलास, लोटा तो जानते ही हैं, ठीक है। दूसरी चीज और देशज शब्दों की मैं बात करूं तो इसमें देशज शब्दों में क्या होता है, एक आता है आपका ये घोटाला, ये पूछा गया है घोटाला वाला, ठीक है। और अगली चीज अगर मैं बात करूं घोटाले के अलावा, तो घोटाले के अलावा एक शब्द आपका आता है झिलमिल, कहते हैं नहीं झिलमिल झिलमिल कर रहा है, तो ये झिलमिल भी देशज ही आपका शब्द है, ठीक है। और कहीं कहीं मिल गया आपको बकबक का बकबक मचा रखे हो, तो ये बकबक भी क्या है, ये भी यही चीजें हैं। और अगर शब्द मिल गया ठक ठक, तो ठक ठक भी क्या है, ये कहीं ना कहीं आपके देशज शब्दों का ही उदाहरण है। बत्तीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से एक संयुक्त स्वर है, ठीक है। कहीं कहीं आप पढ़ लेते हैं कि अच्छा संयुक्त व्यंजन होते हैं, स्वर नहीं होते हैं। ये वीडियो की परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है, प्रश्न आपको साफ दिख रहा होगा। चलो मैं पढ़ दे रहा हूं। निम्नलिखित में से एक संयुक्त स्वर है। ए विकल्प कह रहा है आ, बी कह रहा है बड़ा, सी कह रहा है औ और डी कह रहा है बड़ी। इन चारों में से बताओ। अगर आपने कहीं से, अधिकतर यूट्यूब चैनल पर आपको ये मिल जाएगा, ठीक है, कि वो स्वरों में सिर्फ दो तीन बता के छोड़ देते हैं, वहीं ह्रस्व दीर्घ प्लुत। स्वरों का चौथा भेद भी होता है जिनके बारे में जान लो, संयुक्त स्वर होते हैं। इन चारों में से चुनो बत्तीस नंबर के प्रश्न में। बत्तीस नंबर के प्रश्न में जिन्होंने जवाब दे दिया सी, वो होते हैं एकदम सही, क्योंकि चार संयुक्त स्वर होते हैं। कौन सा जान लो, ए, ऐ, ओ, औ। इनको संयुक्त क्यों बोला गया, क्योंकि इनका उच्चारण करोगे तो आप समझ जाओगे दो दो इसमें वर्ण मिल के बनते हैं, इसीलिए इनको संयुक्त शब्द, संयुक्त स्वर की संज्ञा दी गई है। तो आगे से ये गलत मत करना। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, उससे पहले थोड़ा सा प्रश्न मैं स्क्रीन पर आपके ला रहा हूं। तो चलिए अगले, अगला प्रश्न आपके सामने है। कौन सा प्रश्न, संख्या तैंतीस, सभा में कौन सी संज्ञा है बताओ भैया। विकल्प क्या क्या दे रखा है, व्यक्तिवाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक, जातिवाचक। इन चारों में से आपको विकल्प चुनना है तैंतीस नंबर। और तैंतीस नंबर का जवाब सभा, ठीक है, कई लोगों का प्रतिनिधित्व करती है, एक समूह को दर्शाई तो समूहवाचक संज्ञा का हो गई भेद। जवाब सही हो गया सी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। चौंतीस नंबर प्रश्न, गलत वाक्य का चयन करना है, दूध में क्या पड़ गया है। गीता सबसे श्रेष्ठम ग्रंथ है, वहां पहुंचने की व्यवस्था करें, मंत्रों का सही उच्चारण करो। चारों में से बताओ कौन सा वाक्य गलत, ठीक है, गलत वाक्य का चयन करना है। चारों में से जवाब फटाफट comment आने चाहिए। चौंतीस नंबर का बी विकल्प देख लो, अपने आप समझ जाओगे। सबसे भी जुड़ा है और श्रेष्ठतम भी जुड़ा है, तो एक शब्द लगाओ भैया, सबसे हटाओ श्रेष्ठतम जुड़ा रहे दो, तो बी आपका हो गया आंसर आपका। अभिजात शब्द का विलोम बता दो भैया, कुलीन, आकुलीन, सामान्य, वंचित, इन चारों में से बताओ अभिजात शब्द का विलोम बताओ। पैंतीस नंबर प्रश्न स्क्रीन पर रहा है और इसका जवाब आपका हो जाएगा आकुलीन, क्योंकि अभिजात का अर्थ क्या होता है, जो ऊंचे कुल में जन्म लिया हो उसको बोलते हैं अभिजात, ठीक है, तो समझ गए आकुलीन इसका जवाब। छत्तीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, छत्तीस नंबर कह रहा है कौन सा हिंदी का अपना उपसर्ग है। संस्कृत के होते हैं, हिंदी के होते हैं, उर्दू के होते हैं, बताओ इनमें से अति है, कम है, उन है, गैर है, बाकी तो मैं बताऊंगा ही। बताओ इन चारों में से बताओ, छत्तीस नंबर बताओ भैया, फटाफट जवाब दो।
छत्तीस नंबर का जिन्होंने चुना विकल्प सी, वो होते हैं सही। अब मेरी बारी कुछ बताने की, क्या क्या देखो, संस्कृत जो है, संस्कृत से जो उपसर्ग अपने यहाँ शामिल किए जाते हैं, जो शब्द को बनाए जाते हैं, ये बाईस उपसर्ग हैं, ठीक है। संस्कृत के बाईस उपसर्ग हैं। अन्य चीजें मैं बताऊं, हिंदी में देखो कितने उपसर्ग होते हैं। हिंदी में देख लो, आ होता है, ठीक है, अन होता है, अध होता है, ठीक है, और एक होता है औ, औ हो गया, और साथ ही साथ एक आता है शु, ठीक है, फिर एक आता है कु, और एक आता है उन, ठीक, फिर बिन, लगभग दस के करीब होते हैं, ठीक है, लिख रहा हूं अभी गिन लिया जाएगा। नी होता है और एक होता है भर। तो इतने उपसर्ग ये हिंदी के अपने हैं, ठीक है। एक हो गया, फिर दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छः, सात, आठ, नौ और दस, दस उपसर्ग आपके हिंदी में आते हैं, ठीक है। तो समझ गए ना। सैंतीस नंबर प्रश्न, चलो बताओ, तन शब्द का लिंग निर्धारित करो। तन आखिर क्या है? लिंग है, स्त्रीलिंग है, उभय लिंग है, नपुंसक लिंग है, ठीक है। तो हिंदी में जान लो केवल दो लिंग हैं, या तो पुल्लिंग है या तो स्त्रीलिंग है, बाकी ये सब अंग्रेजी वाला व्याकरण है। तो पुल्लिंग स्त्रीलिंग से बताओ, सैंतीस नंबर का जवाब दो। और सैंतीस नंबर का जवाब ए पुल्लिंग जो लोग कमेंट कर रहे हैं वो एकदम सही है, जो सोच रहे हैं वो भी सही है, और बाकी जो लोग चुने हैं वो समझ जाओ कि कहीं अभी मेहनत करने की जरूरत है, ठीक है। उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का एक प्रकार है? निजवाचक का कि पुरुषवाचक की संबंधवाचक के निश्चयवाचक? बताओ फटाफट बताओ, ठीक है। तो ये पुरुषवाचक का भेद होता है। अगले प्रश्न की ओर बनते हैं, बढ़ते हैं। उनतालीस नंबर प्रश्न पत्र लेखन से डाला है, बार बार कह रहा हूं, बार बार बता रहा हूं, पत्र लेखन यूपी ट्रिपल एस सी दो हजार उन्नीस और आपका ये जो सिलेबस है जूनियर असिस्टेंट का, जिसमें लिखा है हिंदी परिज्ञान एवं लेखन क्षमता, सिलेबस में क्या पाओगे? हिंदी परिज्ञान एवं लेखन क्षमता, बस इतने लिखा मिलेगा, ठीक है। यही वीडियो में लिखा था, तो इसलिए लेखन क्षमता यानी पत्र लेखन क्षमता से सवाल पूछेगा तो भैया इसको वीडियो मेरी पड़ी हुई है, ठीक है, चैनल पर वीडियो पड़ी है, इसकी PDF मैंने शेयर किया है ग्रुप पर, टेलीग्राम पर अब भी पड़ी है, जा करके वहां से डाउनलोड कर लो, पढ़ लो, इससे बाहर नहीं होगा, ठीक है। बाकी वो 40 मिनट के करीब की वीडियो है, देख लो, बहुत कुछ है। तो इसमें बताओ, मोहल्ले में बिजली की समस्या के लिए जिला अधिकारी को पत्र लिखा गया पत्र और अनौपचारिक पत्र के बारे में, बहन के विवाह में शामिल होने के लिए मित्र को लिखा गया पत्र, या गांव में पुस्तकालय खुलवाने के लिए जिला परिषद को लिखा गया पत्र, या प्रधानाचार्य को दो दिनों के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र लिखा गया। तो इन चारों में से अनौपचारिक पत्र का उदाहरण कौन सा है, बताओ भैया। उनतालीस नंबर का जवाब चुना जिन्होंने बी, वो हो गया आपका, ये व्यक्तिगत पत्रों के अंतर्गत आते हैं निमंत्रण पत्र। हिंदी में ह्रस्व स्वरों की संख्या बता दो, बहुत सिंपल सा जवाब है, ग्यारह चार सात दो, बता दो चार होते हैं। विकल्प बी जिन्होंने चुन लिया, कौन होते हैं ये भी देख लो, आ ई और उ और चौथा हो गया री। ये चार आपके ऐसे हैं जो ह्रस्व स्वर हिंदी में कहे जाते हैं, तो आसान सा था। इकतालीस नंबर बताओ, थोड़ा सा प्रश्न मैं पूरा दिखा दूं आपको। इकतालीस नंबर कह रहा है, अब तो दिख रहा है ना प्रश्न, अब इसमें बताओ, मैं प्रश्न पढ़ दे रहा हूं। कह रहा है जिन शब्दों का प्रयोग वाक्य को श्रव्य भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है लेकिन वो वाक्य के अंग नहीं होते, क्या कहलाते? निर्विभक्ति, यौगिक, मौलिक, निपात। चारों में से आपको जवाब बताना है। इन चारों में से क्या जवाब होगा? आंसर कमेंट करो, आंसर कमेंट करो। निर्विभक्ति होगा, यौगिक होगा, निपात होगा। तो निपात इसका सही जवाब है। निपात का प्रयोग वाक्य में भावार्थ और बल प्रदान करने के लिए होता है, वाक्य के अंग के रूप में नहीं। बयालीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सामने है। कह रहा है वो सरल वाक्य कहलाते हैं जिनमें, जिनमें क्या, बी कह रहा है आपका ए ऑप्शन कह रहा है एक से अधिक उप प्रधान उपवाक्य हो, बी कह रहा है एक साधारण दूसरा आश्रित हो, तीसरा कह रहा है एक ही उद्देश्य एक ही विधेय हो, चौथा कह रहा है आश्रित उपवाक्य समुच्चय बोधक अवयवों से जुड़े हों। तो सरल वाक्य वह होंगे जिनमें एक उद्देश्य और एक विधेय हो, पिछले उसमें भी मैंने बताया था। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर तैंतालीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किस वाक्य में परिणामवाचक क्रिया विशेषण है बताओ। बहुत बढ़िया प्रश्न है, ठीक है, परिणामवाचक क्रिया विशेषण ढूंढना है, एक प्रकार से मैंने प्रश्न बनाया। इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, या लड़की सुंदर है, मैदान हरा भरा है, तुम अच्छे खिलाड़ी हो, बताओ चारों में से, ठीक है, खिलाड़ी हो आपकी हरा भरा मैदान देख रहे हो, कौन सा इन चारों में से है बताओ। तैंतालीस नंबर का जवाब फटाफट। ए नंबर जिन्होंने चुना, क्यों? क्योंकि यहां बहुत शब्द जुड़ा है। परिणामवाचक का मतलब हो गया कि जहां पर हमें कोई रिजल्ट दिखे, ठीक है, बहुत दिखा, कम दिखा, अधिक दिखा, ऐसे शब्द जहां मिले वहां समझ जाओ ये इसका भेद है। चलो शब्दिग्म यहाँ UPSSSC 2019 के सिलेबस में आ चुका है, ठीक है, पूछ रहा है तो मैंने कहा कुछ पर ट्राई ही कर लें हम भी। यदा कदा के सही अर्थ का चयन करो, जब तब, कब तब, जब कब और कब जब, इन चारों में से बताओ। यदा कदा कहते नहीं, यदा कदा भैया मुलाकात होती है, उनसे बातचीत होती है। तो चौवालीस नंबर का जवाब जिन्होंने चुना कौन सा? यदा का अर्थ होता है जब और कदा का अर्थ होता है क्या? तब, ठीक है, जब तब बात होती है, कहते नहीं जब तक बंद पड़े तब तक हो जाए। अगला प्रश्न 45 नंबर कह रहा है वृत्ति से संबंधित सवाल व्याकरणिक कोटियों से स्क्रीन पर आप चल सकते हैं, बिल्कुल चल सकते हैं। क्रिया में कौन सी वृत्ति है बताओ? सामर्थ्य सूचक, निश्चयार्थ, बाध्यता सूचक, इच्छार्थक, इन चारों में से बताओ, ठीक है। वाक्य में वृत्ति बताओ भैया। क्रिया, क्रिया के आधार पर ही सब कुछ होता है, क्रिया का ही ये पार्ट है, व्याकरणिक कोटियों के अंतर्गत आता है। तो वृत्ति बता दो भैया इसमें। ये सामर्थ्य सूचक है, क्यों? क्योंकि जहां सकना जैसा शब्द मिलने लगे समझ जाओ वो सामर्थ्य सूचक वृत्ति का अपना उदाहरण है। 26 नंबर प्रश्न, ये जो UPSSSC में अंग्रेजी से हिंदी अनुवाद और हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद आने लगा है, तो हमने सोचा क्यों ना एक बार ट्राई हम भी करें, आप लोगों का देखें कि कैसी तैयारी है। तो इसमें देखो पहले तो क्या लिखा है, वाक्य है हमारा सर्वोपरि कार्य है देश की सेवा करना, ठीक है। अब इसका अंग्रेजी अनुवाद बताना है।
पहला विकल्प बोल रहा our duty is to serve our country, B बोल रहा है serving of our country is our duty, C बोल रहा है the our foremost duty is to serve the country, D बोल रहा है our foremost duty is to serving the country. चारों में से सही आंसर comment करना है। छियालीस नंबर, छियालीस नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया ये कौन सा, सी। ठीक है, यहाँ टू लगा है तो टू के बाद वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है, ये जानते हैं ना। टू के बाद हमेशा वर्ब जो होगी, क्रिया जो होगी, क्रिया की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल की जाती है, तो इसलिए सी विकल्प सही होगा। चलो आगे, सैतालीस नंबर है, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया का उदाहरण कौन सा है? ठीक है, सैतालीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने है, इसमें से सकर्मक क्रिया बताओ भैया। ठीक है, चलो विकल्पों को देख लेते हैं। पहला कह रहा है मंदाकिनी सोती है, बालिका निबंध लिख रही है, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, और डी बोल रहा है बालक खिलौना पाकर हंसता है। चारों में से बताओ सैतालीस नंबर का जवाब। जिन्होंने बीज चुना वो एकदम सही है, लिखने का कार्य कहीं ना कहीं कर्म पर उसके इफेक्ट पड़ रहा है, तो ये चीज सही हो गया। क्या से भी जवाब करेंगे तब भी सही हो गया। अगला अड़तालीस नंबर है प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने पर। मैंने वाक्य अशुद्धि से यह डाला है, कौन सा वाक्य व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है? कौन सा वाक्य व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध है? वह दंड देने के योग्य है। चार विद्यार्थी नकल करते हुए पकड़े गए। मैंने यह पुस्तक पढ़ी है और अब उन्होंने अभी अभी खाना खाया। चारों में से बताओ कौन सा आपको अशुद्ध लग रहा पढ़ने पर। ठीक है, कम समय है, जल्दी comment करो भाई। इकतालीस नंबर, अड़तालीस में से बताओ, अड़तालीस, अड़तालीस का जवाब। ठीक है, और देखो यहां पर वह दंड देने के योग्य है, दंड देना नहीं भैया, योग्य नहीं, वह दंड जो है पाने के योग्य है, दंड पाने के योग्य है, वो दंड बालक है तो उसको दंड मिलना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? एक तो अशुद्ध मैंने पूछा, अगला शुद्ध पूछ लिया। मैं सारी रात जागता रहा, मैं पूरी रात भर जागता रहा, मैं पूरा रात जागता रहा, मैं पूरी रात में जागता रहा। बताओ चारों में से, फटाफट बताओ। उनचास नंबर बहुत आसान सा प्रश्न है और जवाब जिन्होंने चुन लिया ए, मैं सारी रात जागता रहा। ठीक है, अब कारण आप जाने, मैं नहीं जानता हूं क्यों जाग रहे आप। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, सब कोई सर्वनाम के किस प्रकार का उदाहरण है? निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, निजवाचक, संयुक्त सर्वनाम। चारों में से जवाब बताओ, और चारों में से ये चूंकि आया है परीक्षा में तो हमने कहा हम भी डालेंगे इसको जो है, तो इंपॉर्टेंट है इस तरीके का, ये भी डाल लो भैया क्वेश्चन। ठीक है, देखो ये संयुक्त सर्वनाम का उदाहरण है, जहां पर ये दो दो सर्वनाम आपके जोड़ के मिलते हैं, सब कोई। ठीक है, ऐसे सर्वनाम आपको संयुक्त सर्वनाम के उदाहरण के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न इक्यावन नंबर, ठीक है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? लौकिक, फेनिल, धूमिल, प्राथमिक। बताओ, बहुत बढ़िया प्रश्न है। संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं, इससे पहले मैंने पूछा था संज्ञा से बना हुआ विशेषण, आप बोल लिया नहीं है। बताओ इक्यावन नंबर का जवाब दो। विकल्प जिन्होंने चुना डी वो होते एकदम सही, क्योंकि प्रथम खुद ही विशेषण और प्राथमिक भी विशेषण।
आगे बढ़ते हैं, आदि आदि शब्द का सही शब्द युग्म बता दो। बहुत बढ़िया प्रश्न है भैया। आदि आदि शब्द का सही अर्थ क्या है? इत्यादि आदिवासी, प्रारंभ आदिवासी, प्रारंभ अभ्यस्त, आदिवासी इत्यादि। बताओ, चारों में से बताओ, जवाब कमेंट करो फटाफट, बताओ भैया। देखो एक तो ये आदि लिखा है और दूसरा लिखा है ये आदि, तो ये आदि का मतलब कहते हैं ना तुम इसके आदि हो गए हो, मतलब अभ्यस्त हो गए हो, ठीक है। और एक आदि होता है प्रारंभ, ठीक, तो विकल्प हो गया सी सही भैया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न मैंने स्क्रीन पर आपके दे रखा है, देखिए। अनिल अनिल शब्द युग्म का सही भेद, जलवायु, अग्निवायु, अग्निजल और वायु अग्नि और अग्निवायु, चारों में से बताओ, चारों में से विकल्प कौन सा सही है? तिरपन नंबर का जवाब चुन लिया जिन्होंने डी, ठीक है। इस अनिल का अर्थ होता है अग्नि और इस अनिल का अर्थ होता है वायु, तो समझ गए, ठीक है। चलो चौवन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, कौन सा किस शब्द में स्वर मात्रा संबंधी अशुद्धि है? बहुत बढ़िया प्रश्न। अहल्या, सरोजिनी, गृहिणी, प्रदर्शनी, चारों में से बताओ। चलो भैया फटाक से बताओ, जल्दी बताओ। चौवन नंबर का जवाब जिन्होंने डी चुन लिया वो होते हैं एकदम सही, क्योंकि इसमें जो मैंने लिखा है प्रदर्शनी, इसका सही रूप ये मिलेगा। जब आप जाओगे प्रदर्शनी, ये शुद्ध रूप मिलना चाहिए, ठीक है। प्रदर्शनी का शुद्ध रूप ये होता है, यहां सा पर ये रा लगता है, ठीक है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ो, पचपन नंबर पर, मां ने बच्चों को बुलाया, यह वाक्य किस कारक का उदाहरण है भैया? ठीक है, संबंध कारक का है, कर्म कारक का, कर्ता कारक का, अपादान कारक का, चारों में से बताओ। मां ने बच्चों को बुलाया, बताओ कौन से कारक का उदाहरण है? बहुत आसान सा है, लेकिन कंफ्यूज तो इतना बढ़िया से करेगा कि बहुत बढ़िया से गलत कर दोगे आप। पचपन नंबर का जवाब जिन्होंने चुन लिया, क्या यहां पर एक तो आ गया ने, कर्ता ने, कर्म को, कर्म से, ठीक है। तो इस टाइप में बताओ कौन सा होगा, इसका विकल्प बताओ, जल्दी बताओ, इसका विकल्प बताइए। पचपन नंबर का जवाब बताइए भैया, ठीक है। बच्चा, माँ ने बच्चों को, तो ये कहीं ना कहीं कर्म कारक का भेद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगला, राम ने रावण को, ध्यान करिए, बाण से मारा। तो छप्पन नंबर प्रश्न है, उसने यह घटना आंखों से देखी, उसने यह घटना आंखों से देखी, कारक बताओ। अधिकरण, अपादान, करण, संप्रदान, चारों में से बताओ। उसने यह घटना आंखों से देखी, छप्पन नंबर का जवाब दो, और छप्पन नंबर का जवाब जिन्होंने सी चुन लिया वो एकदम सही होते हैं, कारण कारक इसमें। अगला कह रहा है निम्नलिखित में से व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य चुनिए। श्रीमद् भागवत की कथा पंद्रह दिन में समाप्त हुई, ठीक है। अभी देश में सर्वत्र शांति है, पृथ्वी का कोई भी देश कंप्यूटर क्रांति के प्रभाव से अछूता नहीं रहा, यूनान गहरे आर्थिक संकट से घिरा हुआ है। चलो बताओ, इन चारों में से बताओ भैया कौन सा इसमें से गलत है, अशुद्ध वाक्य है? तो विकल्प जिन्होंने डी चुन लिया वो होते हैं सही, ठीक है। गहरे फिर आर्थिक संकट से घिरा हुआ, गहरे संकट में है ऐसा बोल दो भैया, गहरे आर्थिक संकट में से घिरा हुआ है, ये कोई चीज नहीं होती है, ठीक है। अगली चीज हुआ, अगला प्रश्न अट्ठावन नंबर, व्याकरणिक दृष्टि से अशुद्ध वाक्य, वाक्य अशुद्धि शुद्धि, यहाँ आठ सौ प्रश्न देख लिए ना तो मैं बता रहा हूं कि हिंदी इससे बाहर नहीं होगी आपकी। जरूर ये चीज है, थोड़ा सा सजग रहना है कि आठ सौ प्रश्नों को इनको बार बार रिवाइज करना है, दोस्तों को जितना शेयर कर सको, जिसको बता सको, ठीक है, बताते रहो भैया, ठीक है। चैनल जरूर subscribe करना है आपको। यक्ष ने युधिष्ठिर से पहला प्रश्न किया, सभागृह का निर्माण कार्य संपन्न हुआ, गोपियां कृष्ण से प्रेम करती हैं, विदूषक को देखकर उसे सहसा हंसी आ गई। चारों में से बताओ अशुद्ध वाक्य चुनने हैं। प्रश्न बहुत अच्छे मिलेंगे आपको, ठीक है, जितने भी मैं इसमें देखो, बताइए इसमें से बताओ भैया जिन्होंने बी चुना। अब यहां क्या लिखा है, सभागृह का निर्माण कार्य संपन्न, निर्माण संपन्न हुआ, निर्माण कार्य क्या, ठीक है। मैंने तीन कुर्सी खरीदी, वाक्य में अशुद्धि है कैसी, संज्ञा संबंधी, लिंग संबंधी, वचन संबंधी, विशेषण। बताओ फटाफट comment करो इन चारों में से कौन सा सही होगा। जो उनसठ नंबर प्रश्न है, उनसठ नंबर का जवाब जिन्होंने सी चुना है सही है, ठीक है। मैंने तीन कुर्सियां खरीदी, वचन संबंधी अशुद्धि है। साठ नंबर प्रश्न कह रहा रानी बहुत बोलती है, वाक्य किसका उदाहरण है, रीतिवाचक क्रिया विशेषण का, गुणवाचक विशेषण का, परिणामवाचक क्रिया विशेषण का, परिणाम बोधक। अब इसमें कंफ्यूजन आ सकती है आपको आराम से। साठ नंबर का प्रश्न है और जी विकल्प जो इन्होंने मैंने बताया इससे पहले कि जहां बहुत अधिक कम ये सब मिलने लगे तो परिणामवाचक क्रिया विशेषण का उदाहरण होता है, इसलिए मैंने इसको दूसरे रूप में डाला। इकसठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, किस वाक्य में अच्छा शब्द विशेषण के रूप में है, तुमने अच्छा किया जो आ गए, अच्छा तुम घर आओ, घर जाओ, यह स्थान बहुत अच्छा है, अच्छा है वह अभी आ जाएं, ठीक है, अच्छा है वह अभी आ जाएं। तो इन चारों में अच्छा शब्द कहाँ विशेषण के रूप में, जिन्होंने सी चुना वो बहुत बढ़िया, क्योंकि स्थान बहुत अच्छा है, ठीक है, तो समझ गए ना आप। चलो अगला बताओ, ये अनुवाद वाला मैंने दे दिया। इंटरप्रेटर का आशय क्या है, मतलब क्या है, विधिक अनुवाद, वाणिज्यिक अनुवाद, द्विभाषी या पारिभाषिक अनुवाद, अनुवाद, इन चारों में से बताओ भैया, ठीक है। इंटरप्रेटर का मतलब क्या होता है, बासठ नंबर का जिन्होंने चुना विकल्प सी वो होते हैं सही। मैं बढ़ता हूं आपके तिरसठ नंबर प्रश्न पर, और तिरसठ नंबर का प्रश्न साहित्य से मैंने एक उठाया है। बीड़ा पत्रिका का प्रकाशन स्थल क्या है, स्थान क्या है, लखनऊ उत्तर प्रदेश से निकलती कि इंदौर मध्य प्रदेश से निकलती कि जयपुर राजस्थान से निकलती कि पटना बिहार से निकलती, चारों में से बताओ बीड़ा पत्रिका का प्रकाशन स्थान। और तिरसठ नंबर का जवाब जिन्होंने बी चुना है, ये इंदौर मध्य प्रदेश से प्रकाशित होती है वीणा।
चौसठ नंबर प्रश्न फिर से पर्यायवाची से मैंने उठाया है, रात्रि का पर्यायवाची नहीं है। तेज मत पढ़िएगा, दिमाग को इतना शांत रखिएगा कि पूरा प्रश्न पढ़ ले जाओ। रजनी, विभावरी, समीर, निशी, इन चारों में से बताओ, चारों में से जवाब कमेंट करो। और चौसठ नंबर का जवाब जिन्होंने ये सी चुना, समीर होता है वायु का, अन्य जो लिखे हैं वो सब रात्रि के। शब्द अन्वय का सही संधि विच्छेद क्या है? अनुधन अय, अनुधन आय, अनुधन अय, अनुधन आय, इन चारों में से बताओ। विकल्प चुना जिन्होंने ए, होते हैं एकदम सही, क्योंकि ये है यण संधि का उदाहरण भैया, और ई को यणची उसका फार्मूला होता है कि ई का या हो जाता है, ऊ का वा हो जाता है और री का रा हो जाता है, तो ये ई को यणची होती है। छियासठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अधिकतर भारतीय गजटों में, ठीक है पूरा प्रश्न देख लीजिए, प्रकाशित सरकारी नियम आदेश की सूचना के संदर्भ में होता है या प्रसंग में होता है? बताओ। पत्र का, परिपत्र का, अधिसूचना का, कार्यालय आदेश का, इन चारों में से तो विकल्प ये कल भी डिस्कस किया था, अधिसूचना होती है। बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली, ठीक है, किस भोल, बोली के क्षेत्र हैं? छत्तीसगढ़ी है, बघेली है, ब्रजभाषा है, अवधी है, बताओ। बहुत आसान सा प्रश्न है, ठीक है, बोलियों से मैंने सोचा पूछ लिया जाए कि आप लोग भी जानते मानते हैं, क्षेत्र की नहीं सब कुछ, उत्तर प्रदेश के अवधी बोली है अपनी, ठीक है, का हाल भैया। अड़सठ नंबर प्रश्न आपके सामने है स्क्रीन पर, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन निश्चल का अर्थ नहीं है जो अपने स्थान से ना हिल सके? स्थिर, अचल, निश्चित, इन चारों में से बताओ निश्चल का अर्थ क्या नहीं है। निश्चल का अर्थ निश्चित नहीं होता है, बाकी सब वही होते हैं जो उसमें विकल्पों में अन्य लिखे हैं। उनहत्तर नंबर प्रश्न, मुहावरा फिर से मैंने आपके सामने रखा, कलेजे पर सांप लोटना, दुखी होना, ईर्ष्या से जल उठना, दुश्मनी निकालना, दीनता प्रकट करना, चारों में से फटाफट बता दो जवाब। उनहत्तर नंबर का जवाब जिन्होंने चुना बी, ठीक है, वो होते हैं सही। ईर्ष्या से जल उठना को बोलते हैं कलेजे सांप लेट गया इसके, ठीक है। अपने पैरों पर खड़ा होना, चलना शुरू करना, स्वास्थ्य सही होना, स्वावलंबी होना, भागना शुरू कर देना, ठीक है। मान लो कोई व्यक्ति बहुत बीमार था, अब वो अपने पैरों पर खड़ा हुआ, ऐसा तो अर्थ होगा नहीं, इसका अर्थ कहीं ना कहीं कुछ और होगा। तो स्वावलंबी जो हुआ, अपने से कुछ करने लगा, कमाने खाने लगा, वो पैरों पर खड़ा हो गया। यथारुचि में समास बता दो भैया, तत्पुरुष की बहुव्रीहि की अव्ययी भाव की द्वंद्व। चलो बताओ, चारों लोग फटाफट कमेंट करो, मतलब जो कुछ भी देख रहे हो कमेंट जरूर करके जाना है आपको। इकहत्तर नंबर का जवाब यथा आ गया तो अभी जो है अव्ययी भाव हो गया। यथा, प्रति, आजन्म, ठीक है, आ, भर, ये सब क्या है, अव्यय हैं, और ये जहां रहेंगे भैया वहां कुछ ना कुछ तो करेंगे ही, तो ये अव्ययी भाव के उदाहरण होंगे। बहत्तर नंबर प्रश्न स्क्रीन पर आपके मैंने दे रखा है, अंधा बाटे रेवड़ी फिर फिर अपने को दे, ठीक है, लोकोक्ति का अर्थ बताओ, अंधे को दिखाई नहीं पड़ता, अंधा अपनों को जानता है, अंधा बेवकूफ है, स्वार्थी मनुष्य केवल अपनों को ही लाभ पहुंचाते हैं, तो विकल्प डी इसका हो गया सही। ठीक है, जो स्वार्थी मनुष्य होगा वो अपने को ही लाभ पहुंचाएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न मैंने लिपि से दिया है, राष्ट्र लिपि के रूप में देवनागरी लिपि को कब स्वीकार किया गया? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास, इक्कीस सितंबर उन्नीस सौ उनचास, तेईस सितंबर उन्नीस सौ उनचास, पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ उनचास। जानते हो चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है, तो वो भैया क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ये चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है कहीं ना कहीं इसको राष्ट्रलिपि के रूप में अंगीकृत किया गया, स्वीकार किया गया। करपट शब्द का तद्भव रूप बता दो भैया, ठीक है, कपड़, कपट, कारपोट, ठीक है, कपूर, कपड़ा, इन चारों में से बताओ। करपट, करपट का सही जो है तद्भव रूप बताना है। चौहत्तर, बहुत तेज मत बढ़ना, पता चले गलत कर दो। करपट का अर्थ होता है कपड़ा, ठीक है, करपट शब्द का अर्थ होता है कपड़ा। पचहत्तर नंबर स्क्रीन पर मैं लेकर आ रहा हूं, जिसका इंतजार आपको है। भ्रमरगीर के गीत के रचयिता कौन है? सूरदास हैं, विद्यापति हैं कि घनानंद हैं कि शिव सिंह है? बताओ भैया, कमेंट करो। भ्रमर गीत, भ्रमर गीत के रचयिता कौन है? पचहत्तर नंबर प्रश्न, जवाब ए होगा, सूरदास हैं। थोड़ा सा जान लो, जहां जगन्नाथ दास मिल जाए उनको भी लिख देना। अगर जगन्नाथ दास मिल गया कहीं लिखा तो जवाब उनका भी कमेंट कर देना, क्योंकि तुलसी, ये तुलसी कह रहा हूं, सूरदास और जगन्नाथ दास रत्नाकर इनका पूरा नाम है, ठीक है। इन दोनों के कलेक्शन को जो है इकट्ठा किया गया था, तब उसको भ्रमर गीत नाम दिया गया था, ठीक है। और एक चीज और, जो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल है ना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या किया कि जो सूरसागर है, ठीक है, सूरदास वाली, इसको इसमें से चार सौ दोहे निकाले और उससे बना दिया भ्रमर गीत। एक अलग तरीके की शैली है, इसीलिए इसको भ्रमर गीत कहा जाता है। अब पूछ रहा है हिरण किस धातु का वैदिक नाम है? तांबे का कि सोने का कि लोहे का कि रांगा का? वैदिक काल में जब साहित्य रचना चल रही थी, जब मैंने बताया कि वैदिक संस्कृत थी शुरुआत में, फिर लौकिक संस्कृत थी, तब आपकी धीरे धीरे जो है भाषा पलटने लगी। तो वैदिक संस्कृत में हिरण्य किस धातु का नाम था? हिरण्य नाम था सोने का, ठीक है, सोने को बोलते थे। अगला प्रश्न सतहत्तर नंबर, प्राण प्रिया का सही समानार्थी बताओ भैया। सहचरी, अर्धांगिनी, प्रेमिका, संगिनी। अब ये तो कमेंट आपको करना ही चाहिए मेरे हिसाब से। सतहत्तर नंबर बताओ, ठीक है। प्राण प्रिया का अर्थ होता है अर्धांगिनी, अर्धांगिनी मतलब पत्नी आपकी, ठीक है, भार्या जिसको बोलते हैं, पत्नी का एक वो होता है। मारुत का पर्यायवाची बताओ, वायु, पृथ्वी, तालाब और देवता। चलो बताओ इन चारों में से बताओ। अठहत्तर नंबर वायु मारुत का सही पर्यायवाची है। अठहत्तर के बाद 79 नंबर आपकी स्क्रीन पर, सीता एक पवित्रती, पवित्रवत, पतिव्रता स्त्री थी, इस वाक्य में मोटे लिखे अक्षर शब्द का विलोम बताओ। तो साफ तौर पर कहना है कि पतिव्रता का विलोम क्या होगा? कुल्टा, भामा, वंध्या, विधवा, इन चारों में से बताओ। चारों में से जवाब दो। और 79 जवाब जिन्होंने ए चुन लिया, कुल्टा होता है किसका? पतिव्रता स्त्री का विलोम। सुहाग के नुपुर के रचयिता कौन है भैया? निराला, अमृत नाग, लाल नागर, मोहन राकेश की प्रेमचंद्र, इन चारों में से बताओ। चारों में से बताना है आपको 80 नंबर प्रश्न में कि सुहाग के नुपुर के रचयिता कौन है। तो जिन्होंने विकल्प चुना बी, वो होते हैं सही। ठीक है, ये अमृतलाल नागर जो हैं, ठीक है, इनका ये उपन्यास है सुहाग के नुपुर, और ये यहाँ अपने लखनऊ में पैदा हुए थे। ठीक है, लखनऊ में पैदा हुए थे अमृतलाल नागर, तो उनका ये इतिहास। चलो एक शब्द को फिर से पूछ लूं, मरीच मरीचि शब्द युग्म का सही अर्थ क्या है? किरण सूर्य, एक राक्षस प्रकाश, कि किरण चंद्रमा, की सूर्य और मृग तृष्णा, इन चारों में से बताओ। इक्यासी नंबर का जवाब और उत्तर जिन्होंने चुन लिया ए, वो होते हैं सही। मरीच का अर्थ होता है किरण और मरीचि का अर्थ होता है सूर्य। राक्षस नहीं मामा मरीच, ठीक है, रामायण वाला। आदि आदि शब्द का फिर से, ये तो पहले भी आया था, चलिए फिर भी बता दीजिए कि इसका सही युग्म क्या है। प्रारंभ आदिवासी की आदिवासी इत्यादि की प्रारंभ अभ्यस्त की इत्यादि आदिवासी, तो प्रारंभ अभ्यस्त, आदि का अर्थ होता है प्रारंभ और आदि का अर्थ होता है अभ्यस्त हो जाना, किसी की लत लग जाना। इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? मानवीय, नाटकीय, स्वकीय, वित्तीय, इन चारों में से बताओ। ठीक है, मानवीय, नाटकीय, स्वकीय, वित्तीय। अब एक ही यही दिखाई दे रहा है, जो नहीं होगा तो तिरासी नंबर का जवाब हो गया सी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, चौरासी नंबर, कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? सुखी, प्रसन्न, कटु, सुंदर, इन चारों में से जवाब दो। तो ये जवाब होगा ए, क्योंकि सुख शब्द आपका संज्ञा है और सुख से बन गया सुखी। ठीक है, अगला प्रश्न चौरासी के बाद पचासी नंबर आपकी स्क्रीन पर, अस्थावर शब्द का विलोम क्या है? ठीक है, सचल, चंचल, चेतन, जंगम, इन चारों में से बताओ, फटाफट जवाब दो। पचासी नंबर, पचासी नंबर का जवाब जिन्होंने चुना है डी, वो होते हैं सही। अस्थावर का मतलब होता है एक जगह हमेशा बना रहने वाला, तो जंगम जो छीड़ होता चला जाए। पचासी नंबर के बाद छियासी नंबर, निम्न में से किस शब्द में गुण संधि नहीं है? हिमालय इत्यादि, तल्लीन, देवेंद्र, इन चारों में से बताओ किसमें गुण संधि नहीं है? तो छियासी नंबर का जवाब होगा डी, देवधन इंद्र गुण संधि है। ठीक है, ये पूछा है तो देवधन इंद्र जो होगा देवेंद्र। ठीक है, देवेंद्र। जहां पर मैंने बताया कि गुण संधि में एक मात्रा आती है, जहां पर चाहे ओ की मात्रा या ए की मात्रा आए, ऐसा शब्द लिखा मिल जाए वहां मार दो फट से गुण संधि। और जहां डबल मात्राएं मिल जाएं वो समझ जाओ क्या है, जहां अय की मात्रा मिल जाए या आओ की मात्रा मिल जाए वहां वृद्धि आंख बंद करके मारो, कुछ नहीं संधि विच्छेद के बारे में सोचना। सतासी नंबर कह रहा है कि अध्यादेश में उपसर्ग है, छोटा अध्या अपि अधि, इन चारों में से बता दो कि अध्यादेश में उपसर्ग क्या है। सतासी नंबर का प्रश्न, और जिन्होंने विकल्प चुन लिया अधि वो होते हैं सही, डी विकल्प एकदम सही है। ठीक है, अट्ठासी नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, कह रहा है कि अभीप्सा में उपसर्ग क्या, आ, अभि या अभि, चारों में से बताओ फटाफट जवाब दो भैया। अभीप्सा, अभीप्सा में कौन सा उपसर्ग है? अट्ठासी नंबर का जवाब आपका सही है डी, अभिधन ईप्सा इसका बनता है। ठीक है, अभिधन ईप्सा बनता है और जियो ईप्सा, और ये होता है अभीप्सा। चलिए अगला प्रश्न नवासी नंबर आपकी स्क्रीन पर, मूल पाठ का व्याख्या के साथ अनुवाद क्या कहलाता है? शब्दानुवाद, भावानुवाद, सारानुवाद, व्याख्यानुवाद, इन चारों में से। इससे पहले भी मैंने अनुवाद के बारे में आपको प्रश्न दिया है। नब्बे नंबर का प्रश्न होगा ये सी वाला, सारा अनुवाद। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नब्बे के बाद, नवासी के बाद नब्बे, जिसकी पहले आशा नहीं की गई है के लिए समुचित शब्द बताओ। एक शब्द क्या होगा? अकल्पित, अकल्पनीय, अप्रत्याशित, आशातीत, इन चारों में से बताओ जिसकी पहले आशा नहीं की गई है। नब्बे नंबर प्रश्न का जवाब अप्रत्याशित वो होता है, ऐसी घटना जो पहले ना देखी गई हो, पहले ना हुई हो, उसको अप्रत्याशित बोलते हैं। निम्न में से रीतकालिका कवि कौन है? जयशंकर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की बिहारी की सुमित्रानंदन पंत, चारों में से बताओ। इक्यानबे का जवाब बताओ। बिहारी की दोहरे ज्यो नाविक के तीर, देखन में छोटन लगे घाव करें गंभीर, ये रीतिकालीन बहुत बड़े कवि हैं। ठीक है, जब आप पढ़ोगे बिहारी सत सही, ठीक है, सत का मतलब होता है सात और सही का मतलब होता है सौ, सात सौ दोहों की इनकी जो सीरीज थी वो अपना आप में गागर में सागर है, इसीलिए रीतकाल के बहुत बड़े कवि माने जाते हैं। कौन? बिहारी। अगला प्रश्न बढ़ते हैं बानबे प्रश्न, उसने कहा था, कहानी के लेखक कौन है? कहानी है किशोरी, किशोरीलाल गोस्वामी की, कि चंदन शर्मा गुलेरी की, कि प्रेमचंद की, भगवान दास की? बताओ चारों में से। बानबे का प्रश्न है, बानबे प्रश्न का उत्तर जिन्होंने बी दिया है, ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी की जो है क्या है, कविता है, वो एक तरीके से कहानी है या उपन्यास एक तरीके से मान सकते हैं इसको, ये उपन्यास है, उपन्यास कहना ज्यादा उचित होगा। अगला प्रश्न जो है तिरानंबर, नब्बे नंबर, युयुत्स का अर्थ बताओ। युद्ध में अमर होने वाला, युद्ध की इच्छा और युद्ध की इच्छा रखने वाला, दूसरों को रुलाने वाला, किसको युयुत्स बोलते हैं? ठीक है, थोड़ा सा तेजी करोगे गलत करोगे। युद्ध की इच्छा रखने वाला, युद्ध में अमर होने वाला, युद्ध की इच्छा, दूसरों को रुलाने वाला, तो बताओ इसका विकल्प क्या सही है भैया? युद्ध की इच्छा रखने वाला जो होता है, सी नंबर जो है ये सही है। अगर युद्ध की इच्छा पूछा जाए तो युवित्सा होती है, ठीक है, युयुत्सा कहलाती है युद्ध की इच्छा, और युद्ध की इच्छा रखने वाला युयुत्सु, ठीक है। और युयुत्स पूछ ले कौन है, तो युयुत्स महाभारत में एक कैरेक्टर था, ठीक है, जो लड़ाई के मैदान पे आया था, ध्यान होगा अगर महाभारत आपने देखा होगा। चौरानबे नंबर, दरवाजा शब्द का समानार्थी नहीं है। गवाक्ष, कपाट, पट, फाटक, इन चारों में से बताओ दरवाजा शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा नहीं है। गवाक्ष नहीं कि कपाट नहीं कि पट नहीं कि फाटक नहीं, बताओ चौरानबे नंबर का। ए विकल्प चुना है तो सही है भैया, पॉइंट पांच नंबर फिर से जोड़ लो। गवाक्ष का अर्थ क्या होता है? खिड़की, ठीक है, वातायन जिसको बोलते हो ना, वातायन खिड़की का क्या है, एक तरीके से पर्यायवाची है। पंचानबे नंबर, कौन सा वाक्य शुद्ध है? वाक्य नहीं, वाक्य मतलब तो मामला हो जाता है, वाक्य शुद्ध है। रागिनी अपने आप चली गई, रागिनी खुद से चली गई, रागिनी अपने से ही चली गई, रागिनी खुद अपने आप चली गई। बताओ चारों में से कौन सा वाक्य इसमें से शुद्ध है? पंचानबे का जवाब विकल्प चुन लिया है ए, तो होते हैं पॉइंट फाइव प्लस आपके अकाउंट में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर भैया। छियानबे नंबर प्रश्न, हल्दी शब्द का तत्सम बता दो आप लोग। हार्दी की हरिद्रा की हल्दिका की हरदिका, बताओ। हरदिका, हार्दी, हरिद्रा, हल्दिका, चारों में से बता दो। छियानबे नंबर प्रश्न, उत्तर जिन्होंने दिया बी, पॉइंट फाइव फिर से ऐड कर लो अपने अकाउंट में, और तैयारी मान लो बढ़िया चल रही है। अगर आप ये मान लो कि सत्तर प्लस अगर आपके सही हो रहे हैं तो तैयारी सही दिशा में है। निम्न में लिखित में से शुद्ध वर्तनी कौन सी है? चतुरंगनी है कि ये चतुर्गिनी है कि चतुरंगणी रंगड़ी है कि चतुरंगिनी है? चारों में से शुद्ध वर्तनी बताओ। बहुत कंफ्यूजिंग वाला है ये सत्तानबे नंबर। सी वाला सही है इसका, ठीक है, सी वाला जो है ये विकल्प सही है। अट्ठानबे नंबर प्रश्न मैं आपकी स्क्रीन पर दे रहा हूं। मैं इतना मीठा चाय नहीं पी सकता, वाक्य में दोष कैसा है? अन्वित का है कि पदक्रम का है कि क्रिया का है कि सर्वनाम का है? बताओ भैया। अट्ठानबे में इसमें ए है, इसमें अन्वित जो है ये यहां पर सही नहीं है। मैं इतनी मीठी चाय नहीं पी सकता, ये होना चाहिए। अंतिम प्रश्न से पहले एक प्रश्न आपका, ठीक है, सेकंड लास्ट, इनमें कौन सा तत्कालीन वर्तमान काल का उदाहरण है भैया? वह जाता है, वह जा चुका है, वह जा रहा है, वह जाता होगा। चारों में से बता दो फटाफट, जितने लोग बता सकते हो कमेंट कर सकते हो, हमें बता दो। सी, इसका जवाब वह जा रहा है भैया, यह तत्कालीन वर्तमान या तत्कालिक वर्तमान का उदाहरण है। अंतिम प्रश्न आपके लिए भी, अशुद्ध भाग का चयन करो। जो स्त्री अपनी नौकरी को परिवार से अधिक महत्व देती वह विवाह नहीं करती। बताओ इसमें गलत क्या है? यहां जो का प्रयोग नहीं होगा, ठीक है, ये जो वाला प्रयोग गलत है। तो भैया 100 प्रश्न होते हैं पूरे, और 100 प्रश्नों के बाद थोड़ी सी आप मेरी भी बात मानो, और मेरी बात आपसे ये है कि जो कुछ मैंने पहले पेज पर आपको बताया है उन चीज़ों को आपको एक बार ज़रूर सुन लेना है। क्या-क्या बताया है फिर से एक बार दिखा रहा हूँ आपको कि ये जो फेसबुक का ग्रुप है हमारा, इसको आपको ज्वाइन करना है। साथ ही साथ दोस्तों को भी इस ग्रुप में इनवाइट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए, टेलीग्राम चैनल पर खुद जोड़िए, दूसरों को शेयर करिए दोस्तों को। तीसरी बात फिर से वही कि ये यूट्यूब का चैनल है, ये वीडियो जितनी लिंक हो सकती है आप शेयर करो ज़रूर से ज़रूर दोस्तों को, क्योंकि 800 प्रश्नों की पूरी सीरीज है और 800 प्रश्नों को मैं 8 पार्ट में डिवाइड करके दे रहा हूँ। 100-100 प्रश्न आप हर दिन मेरे साथ देखते रहिए, ठीक है। इनकी PDF व्याख्या हर चैनल जो वीडियो है उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम पर है, फेसबुक पर है, हर जगह पर है। इसको ज़रूर आपको करना है, इसको subscribe करना है, दोस्तों को शेयर करना है और अच्छे अच्छे comment लिख के जाना है कि 800 प्रश्नों की सीरीज आपके लिए किस प्रकार सहयोग कर रही है, हमारी टीम Pariksha Plus आपके लिए कैसी और चीज़ें उतार सकती हैं, उन बारों बारे में भी आप जवाब देते रहें। तो रमन मिश्रा मैं आपसे विदा लेता हूं, मिलता हूं आपसे अगले लेक्चर में, अगली जो सीरीज है इसकी पांचवी सीरीज। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।